harharmahadev. नमस्कार फ्रेंड्स, आज हम आए हैं Haridwar Kankhal के Daksh Prajapati Mandir में और ये है मंदिर का भव्य प्रांगण। और इस मंदिर में एक बहुत ही सुंदर कलाकृति हमको यहाँ पे देखने को मिलती है, जिसमें भगवान शिव शंकर ने माता सती के मृत शरीर को अपनी भुजाओं में उठा के रखा हुआ है और ये दर्शाती है एक पौराणिक कथा को। कथा के अनुसार राजा दक्ष प्रजापति ब्रह्मा जी के पुत्र थे। दक्ष की पुत्री माता सती थी, जिनका विवाह शिव जी के साथ हुआ था। तो हुआ यूँ कि एक बार महाराजा दक्ष प्रजापति ने एक बहुत बड़े भव्य महायज्ञ का आयोजन किया। उसमें उन्होंने समस्त देवताओं को, संतों को, महर्षियों को निमंत्रण भेजा, लेकिन उन्होंने शिव जी का अपमान करने के लिए उनको निमंत्रण नहीं भेजा और उनका वहाँ पे बहुत ज़्यादा अपमान हुआ, जिससे क्षुब्ध होकर माता सती ने उस हवन कुंड में ही अपने प्राणों की आहुति दे दी। जब शिवजी को इस बात का पता चला तो वो बहुत ज़्यादा क्रोधित हुए और उन्होंने अपने एक गण को वहाँ पे Kankhal में भेजा, जिनका नाम वीरभद्र था। और वीरभद्र ने महाराजा दक्ष से युद्ध किया और महाराजा दक्ष का उन्होंने सर धड़ से अलग कर दिया। परंतु जब देवताओं ने बहुत ज़्यादा आग्रह किया शिव से, तो शिव ने दक्ष के मृत शरीर में एक बकरे का सर लगाकर उनको फिर से जीवन दान दे दिया। जीवित होने के पश्चात महाराजा दक्ष ने शिवजी से माफ़ी मांगी। तब वहाँ शिव ने घोषणा की कि हर वर्ष सावन के पवित्र माह में वे Kankhal के Daksh Prajapati Mandir में वास करेंगे। इस स्थान पे और भी कई सारे मंदिर हैं। भगवान नारायण का मंदिर है, हनुमान जी का मंदिर है। यह है श्री लक्ष्मी नारायण मंदिर Kankhal. अभी हम हैं प्राचीन शीतला माता मंदिर में और ये इसका प्रांगण बहुत ही सुंदर। और ये देखिए यहाँ पे Daksh Prajapati Mandir में गंगा घाट और बहुत ही शांति, बहुत ही सुकून देने वाला यहाँ पे वातावरण। हरे भरे पेड़ हैं, चारों तरफ ग्रीनरी है और लोग आए हैं यहाँ पे गंगा घाट में स्नान करने, पूजा अर्चना करने, मंदिर में दर्शन करने के लिए और कुछ क्षण सुकून में व्यतीत करने के लिए।
और यहाँ पे कुछ शॉप्स भी हैं जिसमें आपको पूजा अर्चना करने का सामान, माता की मूर्ति, माता का श्रृंगार, घर में सजाने के लिए वॉल हैंगिंग्स, माला, कंठी, ये सब वस्तुएं मिल जाएंगी। आजकल यहाँ पे ज़्यादा भीड़ भाड़ नहीं है, लेकिन सोमवार के दिन और सावन के महीने में विशेषकर यहाँ पे श्रद्धालु बहुत ज़्यादा आते हैं और काफ़ी ज़्यादा भीड़ होती है यहाँ पे। और दक्षेश्वर प्रजापति मंदिर Haridwar का एक बहुत ही सुंदर, बहुत ही विश्वविख्यात मंदिर है Kankhal में। और जब भी आपको टाइम मिले आप ज़रूर यहाँ पे Haridwar में इस मंदिर के दर्शन करिएगा और आपको महसूस होगा एक बहुत ज़्यादा सुकून।